Hooghly नदी के नीचे देश में पहली दफा ट्रेन गुजरेगी और यहाँ पर वो पूरा का पूरा project हम आपको दिखा रहे हैं। हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से यह project काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। और यहाँ की अगर हम बात करें तो उसका एक मॉडल हम आपको दिखा रहे हैं, दिखा रहे हैं कि किस तरीके से इसमें ट्विन टनल्स हैं। तो ट्विन टनल्स आप देख सकते हैं, इसके अंदर जो ट्रेन जाएगी उसका कहीं ना कहीं एक छोटा सा मॉडल रखा हुआ है। दो टनल्स हैं, ईस्ट बाउंड टनल और वेस्ट बाउंड टनल्स। ये टनल आपस में कनेक्टेड हैं। यहाँ एक और चीज़ हम आपको बताना चाहते हैं कि इस टनल की अगर हम बात करें तो यह टनल कहीं ना कहीं अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसको टीबीएम के जरिए बनाया गया है। पाँच दशमलव पाँच पाँच मीटर का जो है इसका फिनिश्ड डाया है। साथ ही साथ आरसीसी सेगमेंटल की सेगमेंट्स की अगर हम बात करें, लाइनिंग की बात करें तो 275 एमएम मोटी इसमें हम कह सकते हैं कंक्रीट की परत है। साथ ही साथ टनल कहीं ना कहीं 16 मीटर Hooghly नदी से नीचे बनाई गई है और जो इसकी स्पेसिंग है, इन दोनों टनल्स के बीच की स्पेसिंग की अगर हम बात करें तो इन दोनों टनल्स के सेंटर की जो दूरी है वो 16.1 मीटर की दूरी है। और इसमें जो ग्रेडियंट है, ग्रेडियंट की अगर हम बात करते हैं तो जो नदी के नीचे ग्रेडियंट है 0.3%, साथ ही साथ स्टैंडर्ड गेज की यह बैलास्टलेस ट्रैक बनाई गई है। 1435 एमएम की जो है हम कह सकते हैं कि यह स्टैंडर्ड गेज है। साथ ही साथ यहाँ पर एक और बड़ी बात हम आपको बताना चाहेंगे, इन दोनों टनल्स का वो हिस्सा जो Hooghly नदी के नीचे से गुजरता है, अगर हम उसकी बात करें तो 500 मीटर, 520 मीटर की लंबाई है जो कहीं ना कहीं Hooghly नदी से नीचे से होकर गुजरती है। और Hooghly नदी के नीचे का हिस्सा हम आपको दिखा रहे हैं तो यहाँ Hooghly नदी ऊपर दिखाई गई है, उसके नीचे ये दोनों ट्विन टनल्स हैं। और ट्विन टनल्स को आप सोच रहे होंगे कि क्यों खास कहा जा रहा है। खास इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि गंगा एक ऐसी नदी है जो टनों या हम कह सकते हैं भारी भरकम मात्रा में सेडिमेंटेशन को लेकर आती है और ये सेडिमेंटेशन कहीं ना कहीं यहाँ पर डिपॉजिट होता है और उसके ऊपर तेज रफ्तार में ये नदी बहती है। और नदी की एक और बड़ी खासियत है, इसमें पानी बहुत ज़्यादा है और पानी इतना ज़्यादा है कि हाई टाइड लो टाइड में इसमें लेवल अलग-अलग रहते हैं। तो उसको कैलकुलेट किया गया और उसके बाद टीबीएम के जरिए ये टनल्स बनाई गई। कैमरामैन शकील अहमद के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, कोलकाता।